Welcome to the Success Classes Bijnor dear students. आज हम अपने जो हमने op-amp वाली यूनिट को कवर किया था उस पर बनने वाले जितने भी न्यूमेरिकल्स हैं एक ही वीडियो के अंदर कवर करेंगे। स्टूडेंट्स, op-amp एक इंपॉर्टेंट पार्ट है आपके सिलेबस का। यहाँ से आप बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हैं। बहुत इजी इजी से डेरिवेशन एग्जाम में पूछे जाते हैं, बहुत इजी इजी से न्यूमेरिकल एग्जाम में पूछे जाते हैं। अगर आपको इसमें कुछ भी कन्फ्यूज़न होता है तो आपको हमारी वीडियो में लास्ट तक बने रहना है, और अगर कोई भी डाउट हो, कोई भी कन्फ्यूज़न हो न्यूमेरिकल में तो कमेंट करके ज़रूर बताएँ, मैं उसको नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर सॉल्व करूंगा या आपके कमेंट में आपको रिप्लाई ज़रूर करूंगा। स्टूडेंट्स, चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। स्टूडेंट्स, बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें ताकि मेरे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी को मिल सकें। पीडीएफ अगर चाहिए आपको हमारे सभी वीडियोस की तो आप हमारे telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं, उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है। बाकी और भी वीडियोस देखने के लिए मैंने Playlist बना दी है। फर्स्ट ईयर की अलग है, सेकंड ईयर की अलग है। फर्स्ट ईयर की Fundamentals of Electronics Engineering के नाम से और सेकंड ईयर के जो इलेक्ट्रॉनिक्स स्टूडेंट पढ़ते हैं उनके लिए Electronics Engineering के नाम से। कोड वाइज मैंने बना दी है Playlist, उनका लिंक भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा। वहाँ से आप सारी वीडियोज़, अब तक की जितनी वीडियोज़ हैं वो सभी वीडियोज़ देख सकते हैं, ठीक है स्टूडेंट्स। तो मैं op-amp के आज जो न्यूमेरिकल्स, जो इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल्स हैं या जितने टाइप के न्यूमेरिकल्स बन सकते हैं एग्जाम में या बनते हैं, उनसे रिलेटेड मैं सारे जितने भी टाइप्स हैं यहाँ पर कवर कराऊंगा एक ही वीडियो में। लास्ट तक बने रहना है, हर न्यूमेरिकल को ध्यान से समझना है और पीडीएफ मिल जाएगी, वहाँ से नोट कर लेना। अदरवाइज वीडियो को पॉज करके आप नोट कर सकते हैं न्यूमेरिकल को, ठीक है ना, और अच्छे से समझेंगे ध्यान से। कोई भी डाउट होगा तो कमेंट करके ज़रूर बताएंगे, ठीक है स्टूडेंट। वीडियो पसंद आए तो लास्ट में लाइक ज़रूर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं वीडियो कैसा लगा। चलिए तो मैं स्टार्ट कर रहा हूँ। Numerical नंबर वन। सबसे पहले जो हमारे op-amp है उसकी जो प्रॉपर्टीज़ होती हैं या कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं, जिसमें एक हमारी होती है cmrr, जिसको हम बोलते हैं कॉमन मोड रिजेक्शन रेशियो, उस पर बेस्ड एक न्यूमेरिकल बता रहा हूँ क्योंकि कभी-कभी टू मार्क्स में इस पर बेस्ड एक न्यूमेरिकल बन जाता है, ठीक है ना। तो आपका वो भी ना छूटे, इसलिए मैंने मतलब अगर आपने वीडियो लास्ट तक देख लिया तो सारे टाइप के न्यूमेरिकल आपके यहाँ पर कवर हो जाएंगे और एग्जाम में op-amp से इससे बाहर कोई टाइप का न्यूमेरिकल आपको नहीं मिलेगा, इस चीज़ की गारंटी है। हाँ, वैल्यूज़ चेंज हो सकती हैं लेकिन टाइप इन्हीं में से मिलेगा आपको, ठीक है ना। तो सबसे पहला न्यूमेरिकल क्या कह रहा है, for an, for a given op-amp, for a given op-amp cmrr यानी कि कॉमन मोड रिजेक्शन रेशियो दे रखा है ten to the power five and differential gain AD कितना दे रखा है ten to the power five. Determine the common mode gain यानी कि जिसको हम बोलते हैं ACM, common mode gain यहाँ पर कैलकुलेट करना ऑफ द op-amp. तो हमने एक सिंपल सा फॉर्मूला हमने पढ़ रखा है, जब मैंने ये पहले बताया था प्रीवियस वीडियो में, तो वहाँ पर बताया है cmrr जो होता है हमारा कॉमन मोड रिजेक्शन रेशियो, वो कितना होता है, रेशियो होता है differential gain to common mode gain, ठीक है। यानी जो डिफरेंशियल मोड में जो गेन होता है op-amp का वो अपॉन में कॉमन मोड में जो गेन होता है वो, ठीक है, क्लियर। यहाँ पर लिखा हुआ भी है थियोरेटिकली या वर्ड्स में यहाँ पर लिखा हुआ भी है फॉर्मूला जो है हमारा, ठीक है। अब हमें क्या क्या दिया हुआ है क्वेश्चन में, ten to the power five cmrr दिया हुआ है और AD यानी कि ये, अ, डिफरेंशियल गेन हमें दिया हुआ है ten to the power five, same है दोनों।
हमें निकालना क्या है? कॉमन मोड गेन कैलकुलेट करना है। तो यहाँ से हम कॉमन मोड ए को इधर लेके जाएँगे तो सी एम आर आर हमारा इधर नीचे अपॉन में आ जाएगा तो A D upon C M R R हो जाएगा। A D ten to the power five है और C M R R ten to the power five है, दोनों इक्वल है तो जब डिवाइड करेंगे तो वन हमारा यहाँ पर आंसर आ जाएगा। तो ए सी एम क्या होता है यहाँ पर? कॉमन मोड गेन कितना आया? वन तो वन हमारा फाइनली क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा, ठीक है ना? I hope आपको न्यूमेरिकल क्लियर हुआ होगा। क्लियर? मैंने ऐसा नहीं समझेंगे आपकी बिल्कुल इजी numerical लिया, मैंने इजी से मॉडरेट मॉडरेट से हाई लेवल तक मैं गया हूँ, यानी कि जित, जितने टाइप के आपके numerical बन सकते हैं ना, जैसे numerical बनते हैं एग्जाम के हिसाब से, वैसे ही numerical मैं यहाँ पर लेके आया हूँ, ठीक है ना? बस वीडियो में ध्यान से बने रहना है लास्ट तक। चलिए नेक्स्ट numerical की बात कर लेते हैं। नेक्स्ट हमने एक और प्रॉपर्टी पढ़ी थी जिसको हम स्लू रेट बोलते हैं, ठीक है। तो एक स्लू रेट पे भी मैंने numerical यहाँ पर ले लिया है, जबकि स्लू रेट में बहुत रेयर केस में numerical बनता है, लेकिन मैं ये नहीं चाहता कि आप ये वीडियो देखें और आपका कोई भी numerical एग्जाम में op-amp से रिलेटेड छूटे, ठीक है ना। तो मैं यही कोशिश करूँगा कि यहाँ से सारे numerical जो है आपके आप अटेम्प्ट कर सको, जो भी numerical आपका इस यूनिट से बनेगा, ठीक है। अब स्लू रेट क्या है? The output voltage of a certain op-amp circuit change by 20 volt, यानी कि चेंज इन वोल्टेज कितना है? 20 वोल्ट कितने में? इन 4 माइक्रो सेकेंड, यानी कि 4 माइक्रो सेकेंड में 20 वोल्ट जो है वो चेंज हो रहा है वोल्टेज, ठीक है ना। तो what is slew rate? Sorry, slew rate होता क्या है हमारा? हमने जैसे पीछे पढ़ाई है स्लू रेट होता है क्या हमारा प्रीवियस वीडियो में, कि स्लू रेट क्या होता है? Rate of change of volt या output voltage per unit time, यानी कि एक यूनिट टाइम में जितना वोल्ट चेंज होता है हमारा आउटपुट वोल्टेज वही हमारा स्लू रेट कहलाता है। तो स्लू रेट का फॉर्मूला क्या हो गया? S R equals to D V naught upon D T, यानी कि वी नॉट मतलब आउटपुट वोल्टेज, डी यानी कि उसमें change in output voltage upon change in time. तो फोर सेकंड दिया हुआ है, फोर माइक्रो सेकंड दिया हुआ है, ट्वेंटी हमें वोल्ट दिया हुआ है जो चेंज, चेंज हो रहा है, तो twenty upon four micro second कर लेंगे यहाँ पर, क्लियर। इसको जब डिवाइड करेंगे तो फाइव वोल्ट पर माइक्रो सेकंड, हमने माइक्रो सेकंड में एज इट इज़ यहाँ पर ले लिया है फोर माइक्रो सेकंड, ठीक है ना। तो ये फोर फाइव इसकी जो यूनिट होगी वोल्ट पर माइक्रो सेकंड होगी। अगर हम यहाँ पर ten to the power minus six लेते माइक्रो की जगह पर, तो ऊपर हमारा क्या आंसर आता है? Five into ten to the power six हो जाता है, क्योंकि ऊपर क्या होता है सिक्स ऊपर चला जाता है, ठीक है ना। माइनस नीचे ten to the power minus six होता, ऊपर जाते तो ten to the power plus six हो जाता, तो five into ten to the power six हो जाता, वोल्ट पर सेकेंड हो जाता। और ten to the power six क्या होता है, मेगा होता, तो हम क्या लिख सकते थे, फाइव मेगा वोल्ट पर सेकेंड भी लिख सकते हैं इसको, या हम ये भी लिख सकते हैं फाइव वोल्ट पर माइक्रो सेकेंड, ठीक है ना स्टूडेंट्स। I hope आपको ये numerical भी क्लियर हुआ होगा। अब थोड़ा सा लेवल बढ़ाते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट numerical क्या है, क्वेश्चन नंबर थर्ड हमारा, design a non inverting amplifier. देखो numerical जो भी दिया हुआ होगा एग्जाम में, जल्दी कुछ नहीं करनी है, बहुत टाइम होगा, बहुत आसानी से कर लेंगे, लेकिन उसके जो वर्ड्स हैं उसको ध्यान से पढ़ना है और समझना है, ठीक है ना।
यहाँ पर क्या दिया हुआ है? Design a non inverting amplifier circuit, यानी कि एक हमें non inverting amplifier circuit design करना है that is capable of providing a voltage gain of 10, यानी कि एक ऐसा नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर सर्किट हमें डिजाइन करना है जो प्रोवाइड कराए हमें क्या गेन, वोल्टेज गेन कितना 10। Assume an ideal operational amplifier, यानी कि हमें ऑपरेशनल एम्पलीफायर जो है वो आइडियल एज्यूम करना है, और resistor should not exceed 30 kilo ohm, यानी कि जो रेसिस्टर्स होंगे हमारे वो 30 से ज़्यादा किलोम के हमें एक्सीड नहीं कराने हैं, यानी कि 30 से ज़्यादा किलोम के हमें नहीं लेने हैं, ठीक है ना। क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, अगर आपको क्वेश्चन समझ में आ जाता है तो उसको सॉल्व करना बहुत आसान हो जाता है, ठीक है स्टूडेंट्स। तो अब देखो इसमें क्या करना है, एक नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर डिज़ाइन करना है जिसका गेन 10 हो, उसको हमें कंसिडर करना है या एज्यूम करना है कि वो आइडियल op-amp हो और उसमें जो रेसिस्टर हम यूज़ करें वो 30 किलोम से ज़्यादा एक्सीड ना करें। तो हमें पता है, जो हमने प्रीवियस वीडियोस में पढ़ रखा है, इसका डेरिवेशन भी हमने कर रखा है, जो हमारा गेन होता है नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर का वो कितना होता है, A F equals to one plus R two upon R one. Clear, यानी कि are to क्या है, ये फीडबैक रेसिस्टेंस होता है, आर एफ भी बोल देते हैं हम इसको, R F upon R one भी बोल सकते हैं यहाँ पर, इसलिए कंफ्यूज नहीं होना है कि are to क्या है। ये फीडबैक रेसिस्टेंस और ये हम जो non inverting term, inverting terminal पे जो रेसिस्टेंस यूज़ करते हैं वो हमारा ये रेसिस्टेंस है, ठीक है ना, क्लियर। अब यहाँ पर <clears throat> जो ए एफ है ना, गेन दिया हुआ है कितना है, 10 दिया हुआ है, तो गिवन क्या है हमें, ए एफ 10 है, तो इस 10 को हम यहाँ पर पुट करेंगे तो 10 इक्वल्स टू कितना हो गया, one plus R two upon R one. Clear. तो यहाँ से जब 1 को इधर लेके जाएंगे तो माइनस होगा, तो R two upon R one equals to कितना हो गया, 9। क्लियर। तो यहाँ से are to अगर हम फाइंड करेंगे तो R two equals to nine R one हमारा यहाँ पर हो गया। अब अगर हम आर वन को ले लें 1 किलोम तो are to कितना हो जाएगा हमारा, 9 किलोम। क्लियर होगी बात यहाँ पर। अगर यहाँ पर हमने इसको आर वन को 1 ले लिया तो वन इंटू नाइन यानी कि are to कितना हो जाएगा, 9। ठीक है, इसको हमने 2 ले लिया तो कितना हो जाएगा, 18। ठीक है, 3 ले लिया तो कितना हो जाएगा, 27 हो जाएगा। <clears throat> ठीक है ना, तो इस तरह से हम ले सकते हैं, लेकिन ये ध्यान रखना है कि resistor should not exceed 30 kilo ohm. तो हम यहाँ पर मैंने देखो कितनी वैल्यूज आपको बता दी हैं R one, R two, R three की, sorry R one, R two की, कि सबसे पहले जो हमने ले लिया आर वन, आर वन हमने 1 ले लिया तो are to हमारा 9 है, तो ये हमारा इस कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है, तो हम यहीं पर भी इसको छोड़ सकते हैं और इतना ही हम यहाँ पर ले सकते हैं, ठीक है ना। उसके बाद दूसरा क्या कर सकते हैं हम, are to को यहाँ पर अगर आर वन को हम 2 ले लें तो ये कितना हो जाएगा, are to nine to या एटीन हो जाएगा, तो ये 18 हो जाएगा, फिर 18 लेना पड़ेगा। अगर हम इसको 3 ले लेते हैं तो ये 3 ले लिया अगर हमने आर वन तो ये कितना हो जाएगा 27, तो ये 27 हो जाएगा, नाइन थ्री या ट्वेंटी सेवन तो 27, उससे ज़्यादा लेंगे तो फिर वो 30 से ज़्यादा हो जाएगा, तो हमें उससे ज़्यादा नहीं लेना है। क्लियर। तो यानी कि आर वन जो है हम 1 2 3 तक ले सकते हैं और हमारा are to जो है वो कितना हो जाएगा 9, 18 और 27। तो इनमें से कोई सी भी एक वैल्यू हम ले सकते हैं, मतलब पेयर उस हिसाब से लेंगे, 1 लेंगे तो ये 9 हो जाएगा, 2 लेंगे तो ये 18 हो जाएगा, 3 लेंगे तो ये 27 हो जाएगा, ठीक है ना। इसके बाद हम इसको फॉर्मूले में भी वैल्यू पुट करके देख लेते हैं क्या है कि जो ए एफ है जो हमने लिया है वो तो हमने वही जो 1 लिया है वही हमने ले लिया, इन तीनों में से हम कुछ भी ले सकते हैं और अपने आंसर को क्रॉस वेरीफाई हम यहाँ पर कर सकते हैं, ठीक है। कैसे, हमें पता है क्या होता है ए एफ इक्वल्स टू क्या होता है हमारा one plus R two upon R one या R F upon R one.
तो हमने नाइन लिया है, ये वन है तो जब इसको सॉल्व किया हमने तो ये कितना आ गया हमारा टेन आ गया, ठीक है ना? वन एलसीएम ले लिया और one plus nine equals to ten आ गया, क्लियर? ऐसी अगर हम इसको टू ले लेते हैं, सपोज़ करो हमने are to को टू ले लिया, ठीक है, तो हमने ये टू ले लिया तो ये कितना हो जाएगा ऊपर एटीन हो जाएगा, ठीक है ना, ये एटीन हो जाएगा। अब ये टू एटीन अपॉइंट टू है तो हम इसको टू से डिवाइड कर लेंगे, टू वन या टू और टू नाइन या एटीन, ठीक है, तो नाइन अपॉइंट वन फिर से बन जाएगा, तो फिर से हमारा टेन आएगा। ऐसी हम अगर थ्री ले लेते हैं इसको तो ये ट्वेंटी सेवन लेना होगा हमें, ठीक है ना, <coughs> सॉरी, ठीक है। तो मैंने तीनों आंसर आपको वेरीफाई करा दिए यहाँ पर, एक ही आंसर हमें लेना है यहाँ पर, तो हमने वही ले लिया है। तो जो हमने लिया है उसके अकॉर्डिंग हम अपना सर्किट ड्रॉ कर लेंगे। तो नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर जब हम ड्रॉ करते हैं तो नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर में जो पॉजिटिव वाला हमारा टर्मिनल होता है उस पर हम इनपुट वोल्टेज अप्लाई करा देते हैं, जो नेगेटिव वाला है उस पर हमने एक रेसिस्टेंस यूज़ किया और उसको ग्राउंड से कनेक्ट कर दिया, और जो फीडबैक रेसिस्टेंस है वो हमने ये ले लिया। तो ये आर वन हमने वन किलो ले लिया, are to हमने नाइन किलो ले लिया, और ये सर्किट हमारा डिजाइन हो गया, ठीक है। ये नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर का सर्किट है जिसमें आर वन वन किलो में, are to या फीडबैक रेसिस्टेंस आर एफ हमारा नाइन किलो में, और इसका जो गेन आएगा वो कितना आएगा, टेन आएगा, ठीक है। यही हमें ड्रॉ करना था, ठीक है स्टूडेंट्स। I hope आपको क्लियर हुआ होगा। अगर क्लियर हुआ है तो जल्दी से वीडियो को लाइक ज़रूर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएँ वीडियो कैसा लग रहा है। अपने दोस्तों को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल अभी सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आप कमेंट करके ज़रूर बताया करें वीडियो कैसा लग रहा है, ताकि हमको मोटिवेशन मिले और आगे और भी बेटर करने की कोशिश करें, ठीक है स्टूडेंट्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अब देखो ये फिर से एक सी एम आर आर पर न्यूमेरिकल है। इस तरह का न्यूमेरिकल भी अक्सर बन जाता है। एक तो मैंने अभी जो पहला न्यूमेरिकल कराया था सी एम आर आर पर, वो बिल्कुल सिंपल न्यूमेरिकल था। ये थोड़ा सा उसका एडवांस लेवल कह सकते हैं, थोड़ा सा अपर लेवल कह सकते हैं, और इस तरह का न्यूमेरिकल ज़्यादा बनता है एग्जाम में, ठीक है, सी एम आर आर पे जो बनता है। तो और जबकि है नहीं कुछ, बहुत सिंपल न्यूमेरिकल है, बहुत ध्यान से आपको समझते चले जाना है, ठीक है ना। <clears throat> क्या क्वेश्चन है, the C M R R of a differential amplifier is 55 D B दे रखा है। अब देखो जैसे ही डी बी दिया तो हमारे दिमाग में एकदम डी बी वाला फॉर्मूला आ जाना चाहिए, ठीक है ना। सी एम आर आर के मैंने दो फॉर्मूले बताए थे, एक तो C M R R equals to क्या होता है, A D upon A C M, यानी कि differential voltage gain upon common mode voltage gain, ठीक है। और जब इसको हम डीबी में दिया होता है तो डीबी में 20 लॉग बेस टेन से इसमें मल्टीप्लाई कर देते हैं, बस इतना डिफरेंस आता है। तो बस ये ध्यान रखेंगे कि जो सी एम आर आर दिया है वो डीबी में दिया है या काहे में, और अगर C M R R calculate करवा रहा है तो वो काहे में कैलकुलेट करवा रहा है। अगर कुछ नहीं दिया तो सिंपल ये वाला फॉर्मूला यूज़ कर लेंगे, अगर डीबी में करवा रहा है तो फिर ये वाला फॉर्मूला कैलकुलेट करेंगे, यूज़ करेंगे, ठीक है ना। आगे क्या दिया हुआ है, <coughs> if its gain in differential mode, यानी कि डिफरेंशियल मोड में जो गेन है वो 1200 यानी कि 1200 दिया हुआ है, then calculate its gain in common mode, यानी कि एसीएम हमें यहाँ पर कैलकुलेट करना है, ठीक है ना। तो मैंने बताया हम ये वाला फॉर्मूला यहाँ पर यूज़ करेंगे जो हमारा कौन सा है 20 लॉग बेस टेन, यानी कि ये कौन सा फॉर्मूला होता है हमारा डीबी के लिए। तो अब हमें C M R R in D B यानी कि 55 ये दे रखा है, हमने एज इट इज़ यहाँ पर लिख लिया, 20 हमने एज इट इज़ लिया, log base ten as it is लिया, ए डी हमें कितना दिया हुआ है 1200, तो 1200 लिख लिया यहाँ पर, और ए सी एम हमें कैलकुलेट करना है, ठीक है स्टूडेंट्स। अब हम क्या करेंगे, ये 20 है ना, देखो अब यहाँ से ध्यान से समझेंगे, ये इसके बाद ये डायरेक्ट स्टेप आपको लग रहा होगा, मैं समझा देता हूँ क्या है। ये ट्वेंटी है, इधर ये मल्टीप्लाई में है तो इधर आएगा तो डिवाइड में आएगा, ठीक है ना। तो यानी कि क्या बनेगा फिर हमारा यहाँ पर fifty five, just one second, fifty five upon twenty हो गया हमारा, ठीक है। और इक्वल्स टू में क्या बन जाएगा हमारा, ये लॉग, ये इतना वाला पार्ट, बस इतना, log base ten twelve hundred upon A C M, ये हमारा इसके इक्वल बन गया यहाँ पर, ठीक है ना। अब हम क्या करेंगे, इधर लॉग बेस टेन है तो हम दोनों तरफ एंटी लॉग ले लेंगे। तो जब एंटी लॉग लेंगे तो ये लॉग तो हमारा कैंसिल हो जाएगा, तो क्या बचेगा हमारे पास, twelve hundred upon A C M, twelve hundred upon A C M. और इधर जब एंटी लॉग लेंगे तो anti log fifty five upon twenty, fifty five upon ये फिफ्टी फाइव है, ठीक है, फिफ्टी फाइव अपॉन ट्वेंटी। क्लियर होगी बात यहाँ से। अब आपके पास कैल्सी है, कैल्सी को आप यूज़ करेंगे। मैं जहाँ तक समझता हूँ कि आपको कैल्सी यूज़ करना आता होगा, कैसे हम कैल्सी से एंटी लॉग कैलकुलेट करते हैं वो आप इजीली कर पाएंगे, ठीक है ना। हम क्या करेंगे, अब यहाँ से इसका एंटी लॉग लेंगे, एंटी लॉग लेंगे तो हमारा कितना आएगा, five six two point three, यानी कि five hundred sixty two point three ये इसका एंटी लॉग आएगा, फिफ्टी फाइव अपॉन ट्वेंटी। क्या करेंगे, सिंपल फिफ्टी फाइव को ट्वेंटी से डिवाइड कर लेंगे। क्लियर। आपके कैल्सी में जहाँ पर लॉग है, एक लॉग होगा, एक बेस, बेस टेन होगा, ठीक है। अब उसको क्या करेंगे, शिफ्ट के साथ प्रेस करेंगे और जो वैल्यू आई है डिवाइड करके उस वैल्यू को लिखेंगे। तो हम जब एंटर मारेंगे तो या इक्वल का साइन प्रेस करेंगे तो हमारा एंटी लॉग वहाँ से कैलकुलेट हो जाएगा। तो यानी कि एंटी लॉग की वैल्यू यहाँ पर आ गई। अब एसीएम हमें कैलकुलेट करना है, तो एसीएम हम इधर लाए, एंटी लॉग वाली जो वैल्यू आएगी वो नीचे आ जाएगी। तो एसीएम इक्वल्स टू कितना हो गया, ट्वेल्व हंड्रेड अपॉन जो वैल्यू यहाँ पर आई है, यानी कि five, five hundred sixty two point three. तो इसको डिवाइड करेंगे सिंपली तो हमारा आंसर आ जाएगा टू पॉइंट वन थ्री। ये हमारा क्या है, कॉमन मोड गेन है, ठीक है स्टूडेंट्स। आई होप आपको ये numerical भी बहुत अच्छे से क्लियर हुआ होगा, ठीक है ना। ध्यान से समझना है बस, ऐसा कुछ नहीं है कि बहुत टफ है या क्या है, बहुत ईजी है, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, मैं गारंटी ले रहा हूँ, बस ध्यान से समझते चलें, ठीक है ना। <clears throat> चलिए नेक्स्ट numerical देख लेते हैं। नेक्स्ट numerical फिर से हमारा आ जाता है अब डिफ्रेंशिएटर। अब इंटीग्रेटर एंड डिफ्रेंशिएटर भी हमने पढ़े हैं, तो एक एक करके इनके भी न्यूमेरिकल्स हम देख लेते हैं, क्योंकि इन पर भी कभी-कभी numerical बन जाते हैं। मैंने कोई टाइप नहीं छोड़ा है, आप निश्चिंत होकर मेरे वीडियो को देखें और सारे numerical आपके कवर हो जाएंगे, सारे टाइप। इससे ज़्यादा आपको numerical देखने की ज़रूरत नहीं है, बस वैल्यूज़ चेंज हो सकती हैं लेकिन टाइप चेंज नहीं होगा। क्या है, in an op-amp used as differentiator, यानी कि एक op-amp जो हम डिफ्रेंशिएटर की तरह यूज़ कर रहे हैं उसमें क्या है, आर जो दिया हुआ है वन मेगा ओम दिया हुआ है, कैपेसिटर यानी कि सी जो दिया हुआ है वन माइक्रोफैराड दिया हुआ है। If a signal V I equals to two sine thousand pi t milli volt, यानी कि एक इनपुट सिग्नल दिया हुआ है वी आई, यानी कि इनपुट वोल्टेज कितना दिया हुआ है two sine thousand pi t milli volt में, ठीक है ना, is used as input voltage, calculate the output voltage, ठीक है ना। तो हमें आउटपुट वोल्टेज कैलकुलेट करनी है, तो आउटपुट वोल्टेज कैलकुलेट करने के लिए हमें पता है सीधा सीधा हम डिफरेंशिएटर पे पहुंचेंगे और डिफरेंशिएटर का जो आउटपुट वोल्टेज होता है V naught equals to minus R C Into d upon d t into V I यानी कि वी आई यानी इनपुट वोल्टेज का हम डिफ्रेंशिएशन ले लेते हैं, ठीक है? तो माइनस है, माइनस क्या है? नॉन इन्वर्टिंग या इन्वर्टिंग या ये क्या है हमारा? इन्वर्टिंग यानी कि ये यहाँ पर उसने कुछ नहीं दिया हुआ है तो हम इन्वर्टिंग ही यूज़ करते हैं, ठीक है ना? यानी कि माइनस साइन जो नेगेटिव साइन क्या शो कर रहा है इन्वर्टिंग हमारा op-amp है यहाँ पर जो हमने एज ए डिफ्रेंशिएटर यूज़ किया हुआ है क्लियर तो आर की वैल्यू कितनी दी हुई है? वन मेगा ओम यानी कि one into ten to the power six हो गई। सी की वैल्यू कितनी दी हुई है? वन माइक्रोफेरेड यानी one into ten to the power minus six हो गई, ठीक? अब d upon d t d upon d t और वी आई क्या दिया हुआ है? Two sine thousand pi t clear अब ये हमारा टू जो है, ये तो हमारी कांस्टेंट वैल्यू है, ये बाहर आ जाएगी, ये टेन की पावर सिक्स से टेन की पावर सिक्स कैंसिल हो गई तो बाहर क्या बचा हमारा टू और साइन थाउज़ेंड पाई टी को हमें क्या करना है, डिफ्रेंशिएट करना है तो साइन थाउज़ेंड पाई टी को हम जब डिफ्रेंशिएट करेंगे तो वो हो जाएगी हमारी value cos thousand pi t clear और ये पाई टी को जब करेंगे तो पाई की वैल्यू और हमारी बाहर आ जाएगी, पाई और बाहर आ जाएगा तो बाहर क्या आ जाएगा, टू पाई हमारा बाहर आ जाएगा और पाई की वैल्यू होती है थ्री पॉइंट वन फोर, जब टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारी ये वैल्यू आ जाएगी। और ये क्या हो गया, कॉस थाउज़ेंड पाई टी हो गया, ठीक है। और ये मिली वोल्ट में तो हमने as it is milli volt में यहाँ पर रख रखा है, ठीक है। जहाँ तक मुझे लगता है आपने मैथ बहुत अच्छे से पढ़ा होगा और आपको डिफ्रेंशिएशन बहुत अच्छे से आता होगा और ये भी आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक है ना। और ये minus sign as it is है हमारा, क्लियर मैंने बता दिया है। ये देखो टेन की पावर सिक्स और ये माइनस सिक्स कैंसिल, वन से मल्टीप्लाई किया वन को तो वन, अब ये टू कॉन्स्टेंट है बाहर आ गया तो टू तो हमारा ऑलरेडी बाहर है। अब साइन थाउज़ेंड पाई टी को जब हम डिफ्रेंशिएट करेंगे तो क्या हो जाएगा, <clears throat> कॉस थाउज़ेंड पाई टी और पाई टी में क्या आ जाएगा, पाई भी बाहर आ जाएगा। तो पाई फिर हमने बाहर ले लिया तो टू पाई तो बाहर हो गया हमारा, और पाई यानी कि थ्री पॉइंट वन फोर मल्टीप्लाई किया तो सिक्स पॉइंट टू एट हो गया, कॉस थाउज़ेंड पाई टी हमारा ये हो गया मिली वोल्ट में, ठीक है ना स्टूडेंट्स। तो इतना सिंपल सा देखो कितना छोटा सा न्यूमेरिकल है और ये न्यूमेरिकल बनते हैं एग्जाम में, बहुत बार आते हैं। मैं जब मॉडल पेपर भी कराऊंगा तो वहाँ पे भी आपको न्यूमेरिकल्स भी लेके आऊँगा और मैं हो सकता है कि लास्ट में अगर टाइम मिलेगा मुझे तो प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन पेपर है वो भी आपको सॉल्व कराऊंगा, ठीक है ना स्टूडेंट्स, क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कह रहा है, a five milli volt comma one kilo hertz sinusoidal, ये इंटीग्रेशन इंटीग्रेटर का मैंने ले लिया है, ठीक है ना। A five milli volt comma one kilo hertz sinusoidal voltage is applied at the input of an op amp integrator for which R इतना दिया हुआ है हंड्रेड किलो और C one microfarad, calculate the output voltage, ठीक है। अब देखो दिया हुआ क्या है, वी आई दिया हुआ कितना, V M sine omega T, ये हमारा होता है मिली वोल्ट, ठीक है ना। अब ये वी एम कितना दिया हुआ है, हमें फाइव मिली वोल्ट दिया हुआ है तो हमने फाइव ले लिया यहाँ पर, साइन ओमेगा पाई टी यानी कि ओमेगा पाई टी, ओमेगा को हम क्या लिख सकते हैं, टू पाई एफ, तो टू पाई एफ हमने यहाँ पे लिख लिया और टी हमें दिया हुआ है, मतलब टी होता है इसमें, ठीक है। तो जब हमने इसको सॉल्व किया थोड़ा सा तो फाइव इंटू साइन तो टू ये थाउजेंड मतलब pi as it is, F की वैल्यू जो है फ्रीक्वेंसी कितनी दी है वन किलो हर्ट्ज यानी कि वन थाउजेंड, तो टू इंटू एफ यानी कि वन थाउजेंड यानी कि टू थाउजेंड हो गया पाई टी। तो हमें ये इक्वेशन अपने आप से इन वैल्यू से बनानी है, इतना बस समझना था इसमें थोड़ा सा, बाकी तो हमारा एज इट इज़ है, जैसे हमने प्रीवियस डिफ्रेंशिएशन वाला किया डिफ्रेंशिएटर वाला, ऐसे ही हम इंटीग्रेटर वाला न्यूमेरिकल करेंगे। <clears throat> बस इसमें ये वैल्यू इस तरह का आ जाता है क्वेश्चन, इसलिए मैंने ये वैल्यू भी यहाँ पर लेके दिखा दिया आपको कैसे हमें ये क्वेश्चन बना लेनी है इनपुट वोल्टेज, ठीक है।
समझ में आई गया होगा। इनपुट वोल्टेज क्या होती है? साइनोसोडल सिग्नल की V I equals to V M sine omega T तो वी एम हमें कितना दिया हुआ? फाइव मिली वोल्ट तो फाइव हो गया मिली वोल्ट हमने लिख लिया पीछे। <clears throat> साइन अब ये जो ओमेगा होता है टू पाई एफ़ टी होता है तो टू पाई एफ़ टी हमने लिख लिया तो हमें टू तो एज इट इज़ है और एफ़ दिया वन किलो यानी कि यानी कि वन थाउज़ेंड तो टू थाउज़ेंड हो गया two thousand pi T clear अब इंटीग्रेटर का जो फॉर्मूला होता है, वो क्या होता है? V naught equals to minus one upon R C into integration of zero to T V I D T clear तो वन अपॉन आर सी यानी वन अपॉन आर कितना दिया हुआ है हमें? हंड्रेड किलोम तो hundred into ten to the power three और सी कितना दिया हुआ है? वन माइक्रोफेरेड वन माइक्रोफेरेड है तो one into ten to the power minus six integration of zero to T अब ये वी आई की जगह पर हमने ये वाली इक्वेशन पुट कर दी five sine two thousand pi T D T ठीक है तो ये माइनस साइन हमारा यहाँ पर, ये माइनस साइन यहाँ पर छूट गया, माइनस साइन हमारा बाहर यहाँ पर है एज इट इज़ इसको हमने सॉल्व किया, ये ten to the power six है, ये ten to the power five हो जाएगी तो ten to the power minus one बचेगी। तो यानी कि उसको हमने पॉइंट वन लिख लिया, one upon point one, zero to T five, ये हमने एज इट इज़ लिख लिया। अब ये जो है, <clears throat> जब हमने इसको डिवाइड किया तो माइनस टेन हो गया हमारा। अब इसको जब हमने इंटीग्रेट किया तो क्या हो गया, साइन का तो हो गया माइनस कॉस तो यानी कि minus five cos two thousand pi T, और पाई टी में टू थाउज़ेंड पाई टी में अगर हम देखें तो टू थाउज़ेंड पाई हमारा नीचे आ गया यहाँ पर, क्लियर। और लिमिट हमने पुट कर दी ज़ीरो टू टी, ठीक है ना। तो आगे जब हमने देखा ये फाइव तो हमने बाहर ले लिया तो ये फिफ्टी हो गया बाहर, cos two thousand pi T minus one, यानी कि कॉस टू थाउज़ेंड पाई, और ये टी की जगह पर टी पुट कर दिया तो टी हो गया, और माइनस के वन, माइनस के वन यानी कि ये वाली वैल्यू जब हमने यहाँ पर पुट करी तो ये क्या हो गई वैल्यू हमारी ज़ीरो हो गई, और ज़ीरो हो जाएगी तो ज़ीरो जब हो जाती है तो हमारे कॉस की वैल्यू कितनी हो जाती है, वन हो जाती है। ये फाइव तो हमने बाहर ले लिया तो ये कॉस की वैल्यू वन हो जाती है, तो ये वन हमने इसलिए वन आ गया। कॉस ज़ीरो कितना होता है हमारा वन होता है, तो ये वन हो गया, और अपॉन में टू थाउजेंड पाई हमारा एज इट इज़ है, ठीक है ना। क्लियर होगी बात यहाँ तक, दोनों यूनिट दोनों लिमिट हमने पुट कर दी। अब इसको थोड़ा सा सॉल्व कर लिया, टू थाउजेंड पाई को हम बाहर ले आए, फिफ्टी से इसको कट किया फोर्टी टाइम्स, तो वन अपॉन फोर्टी पाई हो गया यहाँ पर, और ये cos two thousand pi T minus one हो गया हमारा, मिली वोल्ट हमारा यहाँ पर एज इट इज़ आ गया। क्लियर है स्टूडेंट्स, आई होप आपको ये न्यूमेरिकल भी बहुत इजीली क्लियर हुआ होगा। स्टूडेंट्स ये माइनस और ये माइनस यहाँ पर प्लस हो जाएगा, ठीक है, ये माइनस साइन थोड़ा सा गलत है यहाँ पे, इसको प्लस कर लेंगे यहाँ पर, इसलिए प्लस ही है। क्लियर, ये माइनस और ये माइनस जब मल्टीप्लाई होंगे तो प्लस हो जाएगा, ठीक है ना। क्लियर, आई होप आपको ये न्यूमेरिकल भी बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। क्लियर, चलिए नेक्स्ट न्यूमेरिकल पर चलते हैं। <clears throat> नेक्स्ट न्यूमेरिकल हमारा समिंग एम्पलीफायर पर बेस्ड न्यूमेरिकल है। समिंग एम्पलीफायर पे दो तरह के न्यूमेरिकल हमारे बनते हैं, मैंने दोनों तरह के न्यूमेरिकल यहाँ पर कवर किए हैं, ठीक है ना। क्लियर, अभी पहला न्यूमेरिकल देख लेते हैं जो इजी न्यूमेरिकल बनता है, बहुत सिंपल न्यूमेरिकल होता है, फॉर्मूला बेस्ड होता है, बहुत ही सिंपल न्यूमेरिकल होता है और आता है एग्जाम में इस तरह का न्यूमेरिकल भी, ऐसा नहीं कि इस तरह का नहीं आता, ईजी है, आता है, ठीक है ना। Figure shows the circuit of op-amp summer, find the value of output voltage. तो ये समर का सर्किट दिया हुआ है, यहाँ पर आउटपुट वोल्टेज हमें फाइंड करनी है। वी वन हमें पॉइंट वन, वी टू हमें वन और वी थ्री हमें पॉइंट वन दिया हुआ है। क्लियर यानी कि V A V B V C हम इसको बोल सकते हैं, क्योंकि R A R B R C दे रखे हैं तो R A ten R B ten R C ten ten kilo ohm ही है और आर एफ़ जो है ट्वेंटी किलो है। तो स्टूडेंट मैंने इसका बताया था तुम्हें फार्मूला डायरेक्ट भी होता है, क्योंकि यहाँ पर तीनों रेजिस्टेंस सेम है। तो हम क्या करेंगे, जो हमारा स्टैंडर्ड फार्मूला वही यूज़ करेंगे। मैंने बोला भी था डेरिवेशन के टाइम पे कि हमेशा स्टैंडर्ड फार्मूला ही जो मेन फार्मूला है वही यूज़ करेंगे ताकि कोई मिस्टेक ना हो। क्लियर तो हमें दिया हुआ क्या है? आर ए हमें दिया हुआ है ten kilo ohm R B ten kilo ohm R C ten kilo ohm R F twenty kilo ohm V A zero point one volt V B one volt and V C point one volt ठीक है ना? <clears throat> तो हमें पता है फॉर्मूला क्या होता है, बस फॉर्मूला वी नॉट या V output equal to minus R F upon R one या R A V A R F upon plus R F upon R B V B R F upon R C V C ऐसी जितने भी होंगे उतने हम लिखते चले जाते हैं। बस वैल्यू पुट करेंगे और कैलकुलेशन करेंगे। इस यूनिट में जितने भी न्यूमेरिकल है ना, उनमें कैलकुलेशन मेन है। आपको बस कैलकुलेशन पे ही ध्यान थोड़ा सा देना है, ठीक है, और फॉर्मूलेज तो आर एफ़ कितना है? ट्वेंटी ट्वेंटी किलो में तो ट्वेंटी अपॉन टेन हो गया। किलो में हमें लिखने की ज़रूरत नहीं है, वैसे दोनों कैंसिल आउट हो जाएँगे यहाँ पर, ten to the power three लिखने की ज़रूरत नहीं है। इंटू वी ए कितना दिया हुआ है? पॉइंट वन दिया हुआ है तो पॉइंट वन हमने यहाँ पर ले लिया, ठीक है। ऐसी R F upon R B तो ट्वेंटी अपॉन टेन हो गया, फिर से ये कैंसिल हो जाएँगे, ठीक है, और ये वन दिया हुआ है एज इट इज़ क्या है वी बी और R F upon R C यानी कि R F twenty upon R C ten ये किलोम कैंसिल और अब वी सी कितना दिया हुआ पॉइंट वन ठीक है, अब हमने इसको सॉल्व किया, ये कितना हो गया? डिवाइड किया two into point one plus ये भी two into one plus two into point one ठीक है ना? क्लियर तो यहाँ पर जब मल्टीप्लाई करा point two plus two one या two plus two point two यहाँ पर हो जाएगा। <coughs> सॉरी तो कितना हो गया हमारा यहाँ पर? टू पॉइंट फोर हमारा यहाँ पर आंसर हो गया, क्लियर? और ये माइनस साइन क्या इंडिकेट कर रहा है कि इन्वर्टिंग समर है हमारा, है ठीक है? तो माइनस के 2.4 वोल्ट हमारा फाइनल आंसर आ गया, जो आउटपुट वोल्टेज हमारा यहाँ पर होगा। क्लियर स्टूडेंट्स? आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा। बहुत सिंपल सा न्यूमेरिकल था, बहुत ईजी सा यहाँ पर ये न्यूमेरिकल था, ठीक है ना? और ऐसा न्यूमेरिकल ईजी है तो आएगा नहीं, ऐसा नहीं सोचेंगे, आएगा, ज़रूर आता है इस तरह का न्यूमेरिकल, चाहे तो आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर उठा के देख लें, ठीक है? चलिए अब एक और जो न्यूमेरिकल हमारा बनता है सी एम आर आर पर बेस्ड, बहुत रेयर केस में बनता है, लेकिन मैंने क्या कहा था स्टार्टिंग में कि मैं कोई भी न्यूमेरिकल ऐसा नहीं छोड़ूँगा, कोई भी टाइप ऐसा नहीं छोड़ूँगा। इसमें टोटल इलेवन क्वेश्चंस हैं, इलेवन क्वेश्चन में मैं सारे टाइप कवर कराने की कोशिश कर रहा हूँ कि आपका एग्जाम में कोई भी न्यूमेरिकल आए आपका छूटे नहीं। ये सी एम आर आर पर एक स्पेशल न्यूमेरिकल है जिसका डेरिवेशन हम जब थ्योरी पढ़ते हैं या सब्जेक्ट इस यूनिट को कवर करते हैं नहीं पढ़ते इसका डेरिवेशन, लेकिन सी एम आर आर को जो फॉर्मूला होता है इसको मॉडिफाई करके थोड़ा सा इसको हम अलग फॉर्मूला बना सकते हैं जिसका डेरिवेशन हम नहीं पढ़ना होता, लेकिन मैं यहाँ पर आपको बता दूँगा, ठीक है ना। <clears throat> क्या दिया हुआ है? For difference for difference mode gain of an amplifier is two hundred, वो टू थाउजेंड, यानी कि डिफरेंशियल मोड गेन दिया हुआ है, एडी दिया हुआ है, कितना है? टू थाउजेंड हमें यहाँ पर एडी दिया हुआ है, ठीक है ना, clear.
CMRR कितना दिया हुआ है? टेन थाउज़ेंड दिया हुआ है। Calculate the output voltage V naught calculate करना अगर we one इतना है और we to इतना है। क्लियर तो देखो we one हमें दिया हुआ है इस क्वेश्चन में we to हमें दिया हुआ है। अब वी डी हम निकाल लेंगे कैलकुलेट कर लेंगे। वी डी क्या होता है हमारा? डिफरेंशियल वोल्टेज होता है हमारा तो V one minus V two हम पता ही है डिफरेंशियल वोल्टेज हमने जब op-amp के डेरिवेशन पढ़े थे वहाँ पर देखा था। तो we one में से we to को सब्ट्रैक्ट करा तो हमारा पॉइंट वन मिली वोल्ट यहाँ पर आ गया। कॉमन मोड में देखें तो वी सी जो होता है इनका एवरेज होता है, यानी कि V one plus V two upon two होता है। ये दोनों फॉर्मूले आपको याद रखने हैं, ठीक है ना? तो V one plus V two upon two हो गया तो V one one point zero और we to हमारा पॉइंट नाइन तो इनको ऐड किया अपॉन टू से डिवाइड किया तो point nine five milli volt हमारा ये आ गया वी सी अब हमारा जो डिफरेंशियल वोल्टेज गेन ए दिया हुआ है, वो कितना दिया हुआ है? टू थाउज़ेंड दिया हुआ है और C M R R ten thousand दिया हुआ है, ठीक है ना? तो आउटपुट वोल्टेज कैलकुलेट करना है। <clears throat> तो आउटपुट वोल्टेज कितना हो गया हमारा? A into V D plus वो ब्रैकेट में one plus one upon C M R R V C upon V D ठीक है ना? ये मैंने स्टार इसलिए यहाँ पर बना दिया ताकि ये स्पेशल फार्मूला है, एक तरह का मॉडिफाइड फार्मूला है। क्लियर एक हमारा एक फार्मूला और होता है, मैं अभी आपको वो भी बताने वाला हूँ। उन दोनों फार्मूले पर बेस्ड इस पर बेस ये जो we one और we to दिए हुए हैं ना, इन पर बेस्ड दो फार्मूले पे न्यूमेरिकल बनते हैं। एक तो ये वाला फार्मूला है, ठीक है ना? जो मैंने यहाँ पर लिख रखा है, इस फार्मूले को याद कर लेंगे, ठीक है? और जो दूसरा फार्मूला मैं लिखने जा रहा हूँ, उस पर बहुत बार न्यूमेरिकल बन चुका है तो इसलिए उसको भी ध्यान रखेंगे। तो जो वी आउटपुट होता है ना, ये वी आउटपुट थोड़ा सा राइटिंग पे नहीं जाएँगे फॉर्मूले को मैं बोल रहा हूँ, ध्यान से सुनेंगे, नोट कर लेंगे अपनी कॉपी में। वी आउटपुट इक्वल टू कितना होता है? ए I D यानी कि डिफरेंशियल गेन या ए डी लिख लेंगे, ठीक है? ए डी और वी डी यानी कि differential voltage plus A C M यानी कि कॉमन मोड वोल्टेज गेन और प्लस वो ए सी एम और V C M common mode voltage, ठीक है ना, या वी सी अब देखो ये वी सी एम कैसे कैलकुलेट करते हैं, इससे ये रहा वी सी और वी डी कैसे कैलकुलेट करते हैं, ये रहा वी डी और ए डी हमें यहाँ पर दिया हुआ है, ठीक है ना, और ए सी एम हमें क्या करना है, यहाँ पर ए सी एम दिया होगा या आउटपुट वोल्टेज दिया होगा तो उससे हम यहाँ पर कोई सी दूसरी वैल्यू जो है ना यहाँ पर कैलकुलेट कर लेते हैं। क्लियर होगी बात यहाँ पर, ठीक है ना। अब देखो यहाँ पर मैंने एक तो ये वाला फॉर्मूला बताया आपको, अब इसी इस वाले फॉर्मूले से भी हम कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं इस वाले क्वेश्चन को, तो पहले मैं ये वाला बता देता हूँ, फिर इसके बाद ये बताता हूँ। तो ये वाला फॉर्मूला अगर आपने याद कर लिया तो डायरेक्ट आप यहाँ से बस क्या करेंगे, वैल्यू पुट करेंगे। ए की वैल्यू पुट कर दिया two thousand into point one, यहाँ पर वी डी की वैल्यू हमने जो अभी कैलकुलेट करी है point one, one plus C M R R one upon ten thousand C M R into V C point nine five upon V D point one. इसको सॉल्व कर लेंगे, कैलकुलेट कर लेंगे कैलसी से आप, तो ये आपका वी आउटपुट आ जाएगा, ठीक है ना। <clears throat> अब मैं इस फॉर्मूले की बात करूँ, ठीक है ना, ये वाला जो फॉर्मूला लिखा है मैंने, ये भी सिंपल फॉर्मूला है, V naught equals to A D V D plus A C M V C M, ठीक है ना। तो आपको इस क्वेश्चन में दिया हुआ क्या क्या है, आपको इस क्वेश्चन में ए डी दिया हुआ है टू थाउजेंड, ठीक है ना, वी डी हमने कैलकुलेट कर लिया differential volt point one, A C M हमें दिया हुआ नहीं है, वी सी एम हमने कैलकुलेट कर लिया पॉइंट नाइन फाइव और वी नॉट हमें कैलकुलेट करना है। तो ए सी एम पहले हमें कैलकुलेट करना होगा, तो ए सी एम किससे कर लेंगे हम, सी एम आर आर हमें दिया हुआ है, तो हमने पढ़ रखा है अभी पीछे सी एम आर आर, ठीक है, कितना होता है C M R R equals to कितना होता है हमारा ए डी upon A C या ए सी एम ठीक है ना कॉमन मोड ठीक है तो हम यहाँ से जब सी एम आर आर को नीचे ले आएँगे ए सी को इधर ले आएँगे तो A D upon C M R R हो जाएगा तो A D upon C M R R क्या हो जाएगा हमारा ए सी एम तो वो हम ए सी एम यहाँ से इस फॉर्मूले से कैलकुलेट करेंगे और वो वैल्यू यहाँ पर पुट कर लेंगे तो हमारा we not भी कैलकुलेट हो जाएगा। तो दोनों से आप क्रॉस चेक कर सकते हैं, आंसर बिल्कुल सेम आएगा, ठीक है ना। जो भी फॉर्मूला इजी लगे आपको इन दोनों में से, चाहे तो ये वाला फॉर्मूला चाहे ये वाला फॉर्मूला, जो इजी लगे जिससे ज़्यादा अच्छा लग रहा हो उसको याद कर लें एक फॉर्मूले को, ठीक है ना। एग्जाम में बहुत टाइम ये क्वेश्चन बन चुका है, इस पर बेस्ड काफ़ी बार रिपीट हो चुका है, टू मार्क्स में क्वेश्चन आता है, ठीक है ना, क्लियर। और इतना टिपिकल नहीं, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, बहुत आसानी से आप कर लेंगे। मैं वैसे सजेस्ट करूँगा आपको ये वाला फार्मूला ज़्यादा इजी है, ये वाला याद कर लें तो थोड़ा सा, ठीक है ना, क्योंकि ये वाला फार्मूला अगर ज़रा सा ही भूल गया, गड़बड़ हो गया तो फिर दिक्कत आ जाएगी, लेकिन ये फार्मूला ईजी है, आसानी से याद रह जाता है, ठीक है ना। बस यहाँ से इसमें थोड़ा सा एक्स्ट्रा ये करना होता है, ये हमें निकालना होता है यहाँ से ए सी एम, क्लियर, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट numerical पर चलते हैं, numerical नंबर नाइन। और इस क्वेश्चन, ये क्वेश्चन फिर से हमारा समिंग एम्पलीफायर पर है। दूसरा डिफरेंट टाइप का जो क्वेश्चन बनता है, हमें कहता है समिंग एम्पलीफायर डिज़ाइन करने के लिए, क्लियर। एक आउटपुट वोल्टेज यहाँ पर मेंशन होगा, दिया हुआ होगा, उस आउटपुट वोल्टेज के अकॉर्डिंग हमें क्या करना होगा, एक अपना जो op-amp है, समिंग एम्पलीफायर है, उसको डिज़ाइन करना होगा, क्लियर। तो हमें आउटपुट वोल्टेज यहाँ पर दिया हुआ है, एडर सर्किट हमें डिज़ाइन करना है, क्लियर। तो V one, V two, V three हमारे इनपुट्स हैं और आर एफ यहाँ पर दिया हुआ है हंड्रेड किलोम, ठीक है। तो हमें पता है वी आउटपुट जो होता है हमारा कितना होता है, minus R F upon into V one upon R one plus V two upon R two plus V three upon R three, ऐसी हम या इस तरह से किस तरह से भी लिख सकते हैं, minus R F upon R one V one, R F upon R two V two plus R F upon R three V three, ये हमारा फॉर्मूला हो गया, क्लियर। अब हमें आउटपुट वोल्टेज जो दिया हुआ है क्वेश्चन में वो तो ये दिया हुआ है <clears throat> minus V one plus ten V two plus hundred V three. तो अब हमें क्या करना है, ये दिया हुआ है और ये फॉर्मूला होता है, तो इस वाली वैल्यू से इस वाली वैल्यू को इक्वेट कराना है, इस वाली वैल्यू से इस वाली वैल्यू को इक्वेट कराना है और इस वाली वैल्यू से इस वाली वैल्यू को इक्वेट कराना है। तो जब पहली वाली वैल्यू अगर हम देखें तो ये जो we one है, we one वाली वैल्यू अगर हम देखें तो कितना है, R F upon R one, किसके इक्वल है, यहाँ पर इसका कोफिशिएंट क्या है, वन है। तो हम यहाँ पर देखो डायरेक्ट लिखा हुआ, मैं यहाँ पर समझा देता हूँ थोड़ा सा। आर एफ ध्यान से समझ लेंगे, नोट कर लिया करें, ठीक है, जो मैं बोल रहा हूँ। आर वन, ठीक है, R F upon R one है यहाँ पर, तो इसको we one के साथ यहाँ पर इक्वेट किया, इसका कोफिशिएंट कितना है, वन है, तो R F equals to R one equals to one हो गया, R F upon R one equals to one हो गया। तो यहाँ से वन इधर चला जाएगा आर वन, तो R F equals to R one यानी कि R one equals to R F, और आर एफ कितना दिया हुआ है, हंड्रेड दिया हुआ है, तो यानी कि आर वन कितना हो गया, हंड्रेड हो गया, clear. R one R two R three calculate करने होते हैं हमें। दूसरा क्या, R F upon R two equals to कितना हो जाएगा, टेन हो जाएगा, क्लियर। अब यहाँ पर यानी कि दूसरे के लिए R F upon R one equals to कितना हो गया, टेन हो गया। तो यहाँ से जब हम इसको आर वन को इधर लेके जाएंगे तो R F equals to ten R one हो जाएगा, या यहाँ से इसको इधर ले आएंगे, इसको इधर ले जाएंगे तो आर या are to हो जाएगा ना आपकी बार, ये R F upon R two है ना तो are to हो जाएगा। तो are to इधर चला गया और टेन इधर आ जाएगा। तो R two equals to R F upon ten R two equals to R F upon ten और आर एफ़ हंड्रेड है और टेन से डिवाइड करेंगे तो टेन किलो हो गया। ऐसी थ्री की बात करेंगे, यानी कि थर्ड वाले इसकी बात करेंगे तो R F upon R three ये थ्री हो जाएगा और यहाँ पर कितना है कोफिशियंट हंड्रेड है तो ये हंड्रेड हो जाएगा, ठीक है ना? आर थ्री इधर चला जाएगा, हंड्रेड नीचे आ जाएगा तो R three equals to R F upon hundred और आर एफ़ हंड्रेड है, hundred upon hundred equals to कितना हो गया? वन किलो हो गया। तो बस ये तीनों वैल्यू हमें कैलकुलेट करनी थी। डायग्राम बनाना चाहे तो बना सकते हैं, मैंने यहाँ पर बनाया नहीं है, ठीक है ना? आप बनाना चाहे तो ये वाला इस तरह का डायग्राम बना लेंगे, ये वाला जो डायग्राम है और ये R one R two R three जो है ना, यहाँ पर क्या लिख देंगे, आर वन जो आया हमारा वो कितना आया, हंड्रेड किलोम, यहाँ पर हंड्रेड किलोम, यहाँ पर टेन किलोम और यहाँ पर वन किलोम। आर एफ़ जो है हमें हंड्रेड किलोम दिया हुआ है और यहाँ पर V one V two V three की जगह पर हम V one V two V three लिख देंगे, ठीक है ना? जो यहाँ पर दिए हुए ना, बोला है उसने V one V two V three are inputs, तो V one V two V three लिख देंगे, सिंपल, क्लियर। फिर उसको क्रॉस चेक करने के लिए अगर आपको लग रहा है कि हमारा सही है या गलत है, तो अगर आपके पास टाइम होगा तो जो सर्किट आप ड्रॉ करेंगे, ये वाला सर्किट जो ड्रॉ करेंगे तो उसका आउटपुट वोल्टेज इस फॉर्मूले से कैलकुलेट करके देख लेंगे। तो कैलकुलेट करेंगे ना तो उसका आंसर फिर यही आएगा जो यहाँ पर ये क्वेश्चन में दिया हुआ है, ठीक है ना। <coughs> ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हमारा फिर से मैं लेके आया हूँ यहाँ पर इंटीग्रेटर पर बेस्ड है एक और न्यूमेरिकल, ठीक है, सिंपल सा न्यूमेरिकल है, इसको भी एक बार देख लेते हैं, क्लियर। मैंने कोशिश की है कि एक एक दो दो न्यूमेरिकल मैं करा दूं, एक से ज़्यादा भी करा दूं तो ज़्यादा बेटर है। टेन मिली वोल्ट और ट्वेंटी टू किलो हर्ट्ज दिया हुआ है, तो हम इसकी इक्वेशन जब बनाएंगे तो कितना होता है V input square root two V R M S, clear. Sinusoidal signal applied to the inverting input terminal of an op-amp integrator for which R इतना दिया हुआ है और सी इतना दिया हुआ है, क्लियर, ठीक है ना। और डिटरमाइन the output voltage, तो डिटरमाइन का नियम है आउटपुट वोल्टेज, ठीक है। अगर ये आर एम एस वैल्यू दी हुई है तो हम यहाँ पर क्या होता है, स्क्वायर वी एम कितना हो जाता है, square root two V R M S sine two pi F T, यानी कि ओमेगा टी, तो रूट टू और साइन हंड्रेड टेन की जगह पर टेन ले लिया साइन, और ये टू टू और यहाँ पर ये टू जो दिया हुआ है ये टू थाउजेंड दिया हुआ है तो फोर थाउजेंड हो गया, पाई टी हो गया, क्लियर हो गया यहाँ पे। तो यहाँ पर हमने एज्यूम किया हुआ है जो we input T है ये जीरो और जीरो है कहाँ पर, टी इक्वल्स टू जीरो पर, ठीक है। स्केल फैक्टर यानी कि जो आगे वाली वैल्यू होती है वन अपॉन आर सी, उसको हमने पहले यहाँ पर कैलकुलेट कर लिया है, तो ये हमारा हो जाएगा वन अपॉन सी की वैल्यू कितनी दी हुई है टू माइक्रोफेराड, तो two into ten to power minus six, R की वैल्यू फिफ्टी किलोम, तो fifty into ten to power three, और ये माइनस के टेन यहाँ पर कैलकुलेट करके आ गया। तो ये वाला फॉर्मूला होता है हमारा आउटपुट वोल्टेज, ठीक है, <clears throat> क्लियर। तो यहाँ पर कितना हो गया ये one minus one upon R C, ये माइनस के टेन हो गया, जीरो टू टी हमने ले लिया यहाँ पर। वी इनपुट कितना हो गया हमारा, V input root two into ten sine, ये जो हमने कैलकुलेट किया है यहाँ पर root two sine Four thousand pi T D T, ठीक है। अब इसको हम क्या करेंगे, सॉल्व कर लेंगे। यहाँ पर इसको रूट टू इंटू टेन ये जो भी आएगा हमारा, इसको मल्टीप्लाई करके बाहर ले लेंगे, बाहर लेके इसके साथ मल्टीप्लाई कर देंगे टेन के साथ, ठीक है। और इसको हम इंटीग्रेट कर लेंगे, sine four thousand pi T का क्या हो जाएगा, minus cos four thousand upon four thousand pi और आएगा यहाँ पर। तो ये पाई की जो वैल्यू, मतलब यहाँ पर नीचे पाई और आता है, उसको भी हम बाहर ले गए, ठीक है ना। बाहर ले जाके थ्री पॉइंट वन फोर से सीधा सीधा हम क्या कर देंगे, डिवाइड कर देंगे किसको, इसको। तो ये डिवाइड करके वैल्यू यहाँ पर आ जाएगी, ठीक है। ये यहाँ पर थोड़ा सा मिस्टेक है इस क्वेश्चन में, यहाँ पर इस तरह से पाई की वैल्यू, पाई भी बाहर आ जाएगा हमारा। तो पाई की वैल्यू यानी कि डिवाइड करेंगे तो थ्री पॉइंट वन फोर से डिवाइड कर लेंगे तो ये वैल्यू आ गई हमारे यहाँ पर। और यहाँ पर क्या बचेगा अंदर, कॉस, और ये माइनस है और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएंगे दोनों, कॉस फोर थाउजेंड, पहले जब टी की वैल्यू रखी तो कॉस फोर थाउजेंड टी हो गया यहाँ पर, ठीक है। और माइनस जब ज़ीरो रखा तो ज़ीरो हो जाएगा, यहाँ पर टी और होगा ना, ठीक है। जब ज़ीरो रखेंगे तो ज़ीरो हो जाएगा, तो कॉस ज़ीरो की वैल्यू वन होती है तो ये वन हो जाएगा, ठीक है। तो फाइनल हमारा आंसर ये वाला यहाँ पर हो जाएगा। आपको यहाँ पर कन्फ्यूजन हो रहा होगा, पिछले वाले एक क्वेश्चन में मैंने जो इंटीग्रेटर वाला न्यूमेरिकल कराया है उसमें ये वाली जो वैल्यू है टेन मिली वोल्ट जैसे यहाँ पर दी हुई है, तो मैंने वो वहाँ पर as it is V M use कर ली थी, V M sine omega T जो हमने यूज़ किया था, तो वहाँ पर डायरेक्ट वी एम मैंने यूज़ कर ली थी वहाँ पर, ठीक है। मैं अभी दिखाता हूँ पीछे, कन्फ्यूजन नहीं रहना चाहिए कुछ भी, ठीक है ना। जैसे देखो ये वाला five milli volt one kilo hertz sinusoidal voltage दिया हुआ था यहाँ पर, ठीक है ना, is applied at the input of an op-amp integrator, ठीक है। तो यहाँ पर हमने क्या किया था, V I V M sine omega T milli volt में एज इट इज़, और ये फाइव एज इट इज़ यहाँ पर यूज़ कर लिया था, ठीक है ना। और यहाँ पर जो दिया हुआ है, यहाँ पर जो ये वाला क्वेश्चन है, इस वाले क्वेश्चन में भी क्या दिया हुआ है, ten milli volt into two kilo hertz sinusoidal signal is applied to the inverting input terminal of op-amp integrator for which R इतना, और ठीक है यहाँ पर तो ये हमने यहाँ पर क्या इसको as a R M S value consider कर लिया, वहाँ पर हमने डायरेक्ट we वहाँ पर कंसिडर कर लिया था वी एम, ठीक है। तो आप किसी भी तरीके से कर सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है। दोनों तरीके से ही आंसर सही होंगे आपके, मतलब क्वेश्चन सही होंगे न्यूमेरिकल, ठीक है, क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, फिर से ये जो क्वेश्चन है हमारा ये डिफ्रेंशिएटर का है, यानी कि एक और डिफ्रेंशिएटर का मैंने क्वेश्चन ले लिया है यहाँ पर, क्लियर। तो यहाँ पर देखो वी एम, जो मैंने इस वाले क्वेश्चन में ये लिया हुआ है ना root two V R M S, तो आप यहाँ पर V M S V M ही लेके यूज़ करके सॉल्व करें, टेन ही लेके सॉल्व करें तो ज़्यादा बेटर होगा, ठीक है ना। स्क्वायर रूट टू से मल्टीप्लाई ना करें तो ज़्यादा बेटर है, इसमें फिर आपको भी प्रॉब्लम होगी थोड़ा सा याद करने में और कन्फ्यूजन होगा, और ये न्यूमेरिकल कैलकुलेशन भी थोड़ी कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगी। रूट टू को स्किप कर दें यहाँ से, ठीक है ना, वी एम ही लेके चलें, क्लियर। तो चलो अब इस वाले में क्या है, V M sine omega two pi F T हो जाएगा, यानी साइन ओमेगा टी हो जाएगा, क्लियर। यहाँ पर दिया हुआ है टेन माइक्रो वोल्ट दिया हुआ है, और यहाँ पर पीक वैल्यू दी है ना, पीक वैल्यू यहाँ पर दी हुई है और टू किलो दिया हुआ है, क्लियर। तो टेन हो गया हमारा, और ये <clears throat> फ्रीक्वेंसी जो है टू किलो यानी कि टू थाउजेंड है, तो ये टू थाउजेंड यानी फोर थाउजेंड पाई टी हो जाएगा, तो ten sine four thousand pi T micro volt यहाँ पर हमारा हो गया है, क्लियर। स्केल फैक्टर यहाँ पर भी कैलकुलेट कर लिया, यानी कि सी आर होता है हमारे इस न्यूमेरिकल में पहले, तो सी आर कैलकुलेट कर लिया। सी कितना दिया हुआ है यहाँ पर, सी दिया हुआ है ये रहा टू माइक्रोफेराड एफ़ दिया हुआ फिफ्टी किलो ठीक है तो सी की वैल्यू टू माइक्रोफेराड यानी two into ten to power minus six और fifty into ten to power three हो गया। कैलकुलेट करके पॉइंट वन वैल्यू आ गई तो यहाँ पर ये एज इट इज़ इस फॉर्मूले में पॉइंट वन पुट कर दिया और ये D upon D T clear और ये कितना हो गया डी अपॉन डी टी यहाँ पर ये क्या है हमारा, ये जो वैल्यू बनी थी ten sine four thousand pi t तो ten sine four thousand pi t ये टेन था, इसको बाहर ले लिया कॉन्स्टेंट वैल्यू को clear four thousand pi two को हमने डिफ्रेंशिएट कर दिया, ये मल्टीप्लाई किया फोर थाउज़ेंड पाई टू को जब हमने डिफ्रेंशिएट किया तो फोर थाउज़ेंड पाई एक आया हमारा, और इसका क्या हो गया cos four thousand pi t हमारा हो गया, ठीक है ना। <coughs> इसको हमने सॉल्व कर लिया, सॉल्व करके बस फाइनली हमारा जो आंसर आ गया वो ये आ गया, ठीक है। इस तरह का मैं न्यूमेरिकल एक और पीछे बता चुका हूँ, ठीक है ना स्टूडेंट। आई होप आपको ये जो वीडियो है ये पसंद आया होगा, न्यूमेरिकल सारे समझ में आए होंगे। किसी न्यूमेरिकल में कोई डाउट हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, वीडियो ज़रूर लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा, और कमेंट करके ज़रूर बताएं कैसा वीडियो लगा, ठीक है। चलिए आज के लिए इतना ही काफ़ी, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं हम। ओके।